समय पर ये एक महत्वपूर्ण न्याय पत्र है ताकि हमारे देश की जनता को एक नई भविष्य दिखाई दे। हमारे संविधान के प्रस्तावना में जो लिखा गया है सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय को लेकर। मैं एक बार एक बात और कहूंगा कि पिछले तिरसठ दिनों में गुवाहाटी से लेकर बेंगलुरु तक, गुवाहाटी में तेईस तारीख को राहुल जी ने पांच न्याय एजेंडा देश के सामने रखा। रांची में पांच फरवरी को उन्होंने हिस्सेदारी न्याय को लेकर काफी लंबी बात की। अंबिकापुर में तेरह फरवरी को Congress अध्यक्ष और राहुल जी ने किसान न्याय की गारंटियों की घोषणा की। फिर सात तारीख मार्च को बांसवाड़ा में Congress अध्यक्ष और राहुल जी ने युवा न्याय को लेकर पांच गारंटियां की घोषणा की। उसके बाद नंदुरबार में बारह मार्च को राहुल जी ने पांच सूत्री आदिवासी संकल्प देश के सामने रखा। तेरह मार्च को धुले में एक महिला सम्मेलन हुआ जहां नारी न्याय की घोषणा की गई। चौदह तारीख मार्च नासिक में एक बहुत बड़ा किसान सम्मेलन हुआ जहां शरद पवार जी पूर्व कृषि मंत्री भी मौजूद थे, संजय राउत मौजूद थे और वहां राहुल जी ने फिर से किसान न्याय की गारंटी दोहराया। और अंत में सोलह तारीख बेंगलुरु में Congress अध्यक्ष ने श्रमिक न्याय को लेकर और हिस्सेदारी न्याय को लेकर फिर से गारंटियां दोहराई। तो पिछले तिरसठ दिनों में दो महीने।
तो बड़ी खबर आपको बता दें, CWC की बैठक में घोषणा पत्र को लेकर चर्चा हुई है, ये बात कही है jairam ramesh ने। और ऋषिकेश मेरे सहयोगी जुड़ गए ज्यादा जानकारी के साथ। ऋषिकेश, क्या कुछ बैठक में रहा, क्योंकि घोषणा पत्र का यहाँ पर जिक्र कर रहे हैं, Bharat Jodo Nyay Yatra का जिक्र करते नजर आए।
देखिए, बहुत जल्द ही दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव के लिए Congress अपना घोषणा पत्र जारी करेगी और उसमें Congress वर्किंग कमेटी, जो Congress कार्य समिति के नाम से जानी जाती है, तीन घंटे तक की बैठक चली और उसमें जो पांच न्याय जिसकी चर्चा बार बार rahul gandhi अपने Bharat Jodo Nyay Yatra के दरमियान कर रहे थे, वही मैनिफेस्टो कमेटी ने उसका ड्राफ्ट आज सीडब्ल्यू के सामने रखा और जिस पे CWC ने अपनी मुहर लगा दी। पांच कैटेगरी में बांटा गया है, लेकिन इसमें जो सबसे बड़ी बात है कि जो जातीय जनगणना है वो Congress के घोषणा पत्र में शामिल होगा।
पांच जो अलग अलग कैटेगरी है, जिसमें किसान है, युवा है, नारी है, श्रमिक है, और उनके अलग अलग पांच गारंटियां दी गई है, जिसमें आप प्रत्येक रोजगार, जो बेरोजगार है उनको एक लाख तक की भत्ता है, बहुत सारे ऐसे शहरी जो शहर रोजगार गारंटी योजना है, सामाजिक सुरक्षा है, पेपर लीक से मुक्ति है, भर्ती का भरोसा है, महालक्ष्मी शक्ति का सम्मान, आधी आबादी, अपनी धरती अपना राज, एस सी एस टी को लेकर अपनी गारंटी, तो ये तमाम घोषणा पत्र का अंग होगा। लेकिन congress जो इस कार्य समिति में जो बैठक हुई उसमें mallikarjun kahrge और जितने भी सी डब्ल्यू सी के मेंबर थे उनके सामने इस बात को लेकर रजामंदी जताई गई कि भले ही दो हज़ार चौबीस के चुनाव को लेकर मोदी की गारंटी चार सौ पार का नारा दे रही है, लेकिन उनके लिए ये चुनाव दो हज़ार चार जैसा महसूस हो रहा है, जहां पे इंडिया साइनिंग और फील गुड जैसे नारे जमीन पर फुस हो गए थे और congress की सरकार बनी थी। तो इसी तरह का माहौल अभी देश में है दो हज़ार चौबीस में, और बीजेपी सिर्फ और सिर्फ प्रचार के जरिए हवा बनाने की कोशिश की जा रही है। जमीन पर अब भी वो उन मुद्दों को सफल बनाने में कामयाब नहीं हुई है जिसके आधार पर congress जमीन पर जाएगी और उन्हीं मुद्दों के आधार पर चुनाव लड़ेगी। इस बैठक के ठीक थोड़ी देर के बाद चार बजे से केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक है और उसमें जो पहले फेज।
ठीक है ठीक है ठीक है ऋषिकेश, आप लगातार बने रहिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए। और देखिए, वहीं शाम चार बजे congress चुनाव समिति की बैठक होने वाली है। बारह राज्यों की नब्बे सीटों के उम्मीदवारों पर मंथन होगा। पहले चरण के उम्मीदवारों के नाम फाइनल होंगे, जिनमें बंगाल, राजस्थान, हिमाचल, कर्नाटक शामिल है। तेलंगाना, एम पी, गुजरात और अरुणाचल पर भी चर्चा होगी। तो ये तमाम वो बारह राज्य हैं जिनकी नब्बे सीटों पर उम्मीदवारों के नाम फाइनल होंगे और इसी को लेकर ये सी ई सी की मीटिंग शाम चार बजे बुलाई गई है। तो जो राज्य शामिल है उनमें बंगाल, राजस्थान, हिमाचल, कर्नाटक, तेलंगाना, मध्य प्रदेश, गुजरात और अरुणाचल है। तो ऐसे में बहुत महत्वपूर्ण है शाम चार बजे congress चुनाव समिति की ये मीटिंग। बारह राज्यों की नब्बे सीटों को लेकर, उम्मीदवारों के नामों को लेकर इस मीटिंग में मंथन होगा, क्योंकि इस वक्त लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है। अब ऐसे में हर पार्टी जल्द से जल्द अपने उम्मीदवारों के नाम घोषित करना चाहती है और सी ई सी की मीटिंग आज इस मायने में बेहद अहम। congress की केंद्रीय चुनाव समिति की मीटिंग शाम चार बजे बुलाई गई है और पहले चरण के उम्मीदवारों के नाम फाइनल होंगे। जिन राज्यों में फर्स्ट फेज की वोटिंग होनी है, पहले उन्हीं उम्मीदवारों के नाम फाइनल किए जाएंगे।